तो आज हमारे पास है T ten ultra smart watch. दोस्तों आपके पास कोई सी भी कंपनी की smart watch हो, अगर आपके भी बैक सेंसर प्रॉब्लम कर रही है तो आज मैं आपको इसका सोल्यूशन बताने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं कि इसके जो बैक सेंसर होते हैं वो ग्रीन लाइट में भी आते हैं और रेड लाइट में भी आते हैं। तो यहाँ पर कभी कभी प्रॉब्लम हो जाती है जिसके वजह से आपका जो सेंसर है वो ऑन ही रहता है, ऑफ नहीं होता है। तो यहाँ पर ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है वो भी बताने वाला हूं। अगर आपके सेंसर वर्क नहीं कर रहे तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो देखें, वरना आपके कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर। तो सबसे पहले हार्ट रेट वाले पर या ईसीजी वाले पर किसी पर भी आप क्लिक करते हैं तो बैक साइड में कुछ ऐसा सेंसर वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, ऐसी सेंसर वाली लाइट आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ रही है कि ये लाइट एक बार जलती है तो ये ऑफ नहीं होती है, smart watch को ऑफ कर देते हैं फिर भी ऑफ नहीं होती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपनी smart watch को ऑफ करके चेक करना है, ऑफ करके ऑन कर लेना है उसको। अगर आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है तो ठीक है, अगर उसके बाद भी नहीं होती है आपको क्या करना है, अपनी smart watch को अपनी जो एप्लीकेशन है उससे आपको कनेक्ट कर लेना है। जैसे भी एप्लीकेशन से आपकी smart watch कनेक्ट होती है उससे कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद उसमें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीसेट डिवाइस का, तो वहां पर से आपको अपनी smart watch को रीसेट कर देना है। रीसेट करते ही आपकी जो smart watch जैसे मार्केट से न्यू लेकर आए थे वैसी हो जाएगी, तो वहां पर सारे सिस्टम उसके रीसेट हो जाएगी, जिससे आपकी सेंसर लाइट हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर अगर आपकी जो सेंसर लाइट है smart watch की वो जल नहीं रही है तो यहाँ पर आपको इसी कंडीशन में क्या करना है, जैसे आप अपनी smart watch को रीसेट करोगे तो आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, आपकी smart watch होती है उसमें हार्ट बीट्स वगैरह और ईसीजी वगैरह, ब्लड प्रेशर वगैरह का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि सेंसर लाइट की मदद से आपको वो इंडिकेट करता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको बता देता हूँ कि अगर आप इससे चेक करते हैं तो आपको इसके भरोसे में नहीं रहना है, क्योंकि ये रॉन्ग बताती है, इस पर आपको विश्वास नहीं करना है। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले मिले।